जै मातादी आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ श्री वैभव लक्षमी ब्रत का था और ये कथा इस वरकार है कमला वेहज शुशील और संतोसी प्रवर्टी की स्तरी थी वैभगवान मिश्नु की सची भक्ती अपने पती सोहन लाल के साथ गाउं में रहते उसने और उसके परिवार ने सधा दुख ही जहले थे तब पती पत्नी ने आपस में सलहा की और अपने बच्चों को लेकर एक बड़े शहर में आ गए शहर में आकर सोहन लाल ने एक धावा खोल दिया जिससे अच्छी आमदनी होने लगी यह सब श्री नाराने जी की ही किरपा का फल था जो कमला के आराध्य थे सब कुछ ठीठाक चल रहा था मगर कमला को एक ही दुख था कि ज्यों ज्यों उसके घर में धन बढ़ता जा रहा था त्यों ते उसके पती की लालसा भी बढ़ती जा रही थी उसने अपने कमाए धन को जुए सट्टे और लाट्रियों में लगाना शुरू कर दिया था कमला अपने पती की लालची परवर्टी से डरा करती थी मौके बे मौके वह उसे समझाती मगर सोहन लाल पर उसके समझाने का कोई असर नहीं होता था वह कहता तुम पागल हो कमला अरे इतने बड़े शहर में आकर भी हमने कोठी कार नहीं बनाई तो धिक कार है हमें गाउं छोड़ने पर जब इश्वर की किरपा होगी तो वह इसी काम में इतनी बरकत दे देंगे कि हम यह सब बना और खरीद लेंगे कमला कहती इश्वर क्या किरपा करेगा करंबीर अपने बल पर ही यह सब प्राप्त करते हैं सोहनला एंकार भरी बाते करता और कमला मन मसोस कर रह जाती सोहनला के कदम दिन बदिन बहगते चले गए उसे जब भी जुए सट्टे या लाटरी में नुकसान होता वह सराब पी कर आता इस पर भी सोहनलाल को कोई समझ नहीं आये वह विक्री के पैसों से जुए या लाटरी खेल लेता और शराब पी लेता घर में पैसा देना उसने बिल्कुल बंद कर दिया कमला पैसों का जिकर करती तो वह काम मन्दा होने का बहाना बना देता धावे का सारा समान एक दुकान से उधार आता था जब दुकानदार को उसके जुए किलत और शराब पीने का पता चला तो उसने भी उधार देना बंद कर दिया धावे के कारीगर भी पैसा ना मिलने के कारण काम छोड़कर चले गए नतिजा यह हुआ कि धावे में ताला पड़ गया अब तो घर में फाका होने लगा अब सोहनलाल काम धंदे की तलाश के नाम पर सुबह घर से निकल जाता और साम को ना जाने कहां से सराप पिकर लोटाता था घर में दो मासूम बच्चे और कमला भूग से बिलगते रहते थे उस दिन तो कमला आस पड़ोस से मांगर बच्चों का पेट किसी परकार भरती रही मगर आज तो कड़ोसी ने भी नजरे फिर ली आकिर कोई कब तक किसी पर दया कर सकता है रात होने पर बच्चे भूग से बिलग बिलग कर सो गए नशे में दुथ सोहनलाल भी आकर सो गया और बैचारी कमला घर में बने मंदिर के सामने बैटी रात भर आसू बहाती रही उसका फिर्दय बार बार कह रहा था कि हे नाराण जी यह मुझे किस पाप की सजा दे रहे हैं आप पर भू मेरे परिबार पर आई संकट को टालो आज मेरे बच्चे भूख से बिलगते हुए ही सो गए मेरा पती पतवरस्ट हो चुका है हे लक्षमी पती रक्षा करो मेरे पती को सद्धुद्धी दो इसी प्रकार बिंती करते हुए कब सो गए उसे स्वैम ही पता नहीं चला सुबह जब उसकी आँख खुली तो उसने देखा कि बच्चे सोए पड़े हैं पती नहाद हो रहा है कमला उसकी नजरे मिली तो उसने सिर जुका लिया फिर कपड़े पहन कर खामोसी से बाहर चला गया कमला हाथ मुधो कर फिर से अपने नरण जी के मंदिर के सामने जा बैटी चहरा गुटनों पर टिका लिया और सोचने लगी कि क्या करूँ बचे उटकर नाश्ता मांगेंगे तो क्या जवाब दूँगी तभी दरवाजे पर दस्तक हुई सेमो को इसी बह दरवाजे तक पहुची और दरवाजा खोला तो देखा कि एक साधू को अपने सामने खड़ा पाया कुछ बिक्षा दे बेटी साधू ने का बाबा मेरे घर में तो अन्ने का एक भी दाना नहीं है पास में एक फोटी कौड़ी तक नहीं है आपको क्या दूं कहकर वह रोपड़ी बेटी तेरे घर में धन पड़ा है अब तु दुखी है साधू ने का धन मेरे घर में बाबा अब क्यों मुझे भागी का उपहास कर रहे हैं मैं सच कह रहा हूँ बेटी अपने घर की दिवा में से एक पुस्तक निकाल कर कहा गी है मा बैभवलक्षमी की व्रत कथा की पुस्तक है तू मा लक्षमी की सरण में चली जा मा तुझे अवश्य ही किरपा करेगी और तेरा धन धाने से घर भर जाएगा मा बैभवलक्षमी की पुस्तक हाथ में आते ही कमला के शरीर में जैस उधार होगा नारायन नारायन कमला तो अपनी सारी सुद भूद भूलकर पुस्तर के प्रिष्ट पलटने लगी अचानक उसके मन में आया कि यदि घर में धन है तो बाबा को खाली हाथ नहीं भीजना चाहिए मैं अभी उन्हें कुछ दे देती हूं ऐसा सोचकर जैसे इसने नचने उठाई तो अवाक रह गई अभी छन भर पहले ही तो साधू ववा उसके सामने खड़े थे मगर अब तो वहां दूर दूर तक उनका पता नहीं था मगर नारायन नारायन के शब्द अभी वी उनके कानों में गूंज रहे थे कमला हत प्रत सी रहे गई तो क्या नार नोट निकले खुसी के मारे उसके चेहरा दमकने लगा एक नया उत्सा और फुर्ती आ गई उसके शरीर में जल्दी जल्दी इसने सनान किया और पुस्तक पढ़ने बैट गए पुस्तक में सबसे पहले उसने बरत के नियम पढ़े और यह पढ़कर तो उसकी खुसी का ठिक न ही ना रहा माँ बैव लक्षमी का बरत शुकरवार से आरम किया जाता है यह सयोग ही था उसने इस नानादी से निरुथ होका नयरायन जी के सामने ही संकलप लिया कि बहब माँ ब्यव लक्षमी के 21 रच करेगी उसके बाद ब़हْ बाजार गई और खाने पीना और पूजा का सामान लेकर आ गई उसने बच्चों को जगा कर उन्हें नहला धुला कर नाश्टा दिया और फिर मा बैवलक्ष्मी ब्रत कथा कि पुस्तक में लिखे नियमों के अनुसार ब्रत किया सारा दिर में जै मा बैवलक्ष्मी जै मा बैगोलक्षमी का चाप करती रही शाम के समय उसने विदिवत मा का पूजन किया और प्रातना की हे मा नाराण जी की आगया से मैंने आज आपकी शरण लिए है मेरी मनोती पूंड करना मा मैं के वल इतना चाहती हूं कि मेरे पती को सदबुद्धी आए वे सभी दुर्गुनों को त्याकर फिर से सदमाग पचलते वे अपना काम करे जै मा बैगोलक्षमी जै मा बैगोलक्षमी ब्रत कधा कहकर उसने बच्चों को चूर्मा का परसाद दिया अपने आस प्रोस में बाटा फिर पती के इंजार में पलगे विज़ाकर बैठ गई रात आट बजुश का पती आया कमला को यह देकर सुकत आश्चर हुआ कि आज वह नशे में नहीं था कमला आस तो चमतकार हो गया इश्वर की करपा से कल से ही मेरा ढावा फिर से चालू हो जाएगा आज लाला ने स्वैम बुला कर कहा कि यदि मैं शराव और जुवे की लग छोड़ दू तो वह मुझे फिर से आटा डाल आधी उधार दे देगा और कमला मैंने आस से ही कसम खाली कि मैं जीवन में कभी भी सराव और जुवे की दरफ नहीं देखूंगा यह सब तुमारे शुप कर्मों का ही चमतकार है नहीं स्वामी यह सब मा बैवलक्षमी का चमतकार है मा बैवलक्षमी का चमतकार हाँ स्वामी अब हम सब माँ बैवलक्ष्मी की शरण में हैं आज मैंने माँ बैवलक्ष्मी का ब्रत रखा है माँ बैवलक्ष्मी की सभी कमनों कामनाई पूर्ण करती है एक बार माँ जिससे प्रशन हो जाती है उसके जीवन में कभी भी दुख और डड़िता की छाया नहीं पड़ती मगर तुम्हें यह सब बताया किसने मेरा मन रुमान्चित हो रहा है कमला मुझे सब कुछ बताओ आओ स्वामी आओ आप भी पहले मा का आशिरवाद ले कमला उसे मंदिर के समी पले गई एक चौकी पाश श्रीयंत्र के समक्ष मां बहुलक्षमी की जोट अभी भी जल रही थी और जल के पात में रखी कटोरी में घर का आखरी गहना कमला की नाक के सोने का कील पड़ा था सोहनलाल जैसे ही माता की जोट के समक्ष आया उसकी आखों से अब्रिय अशुधरा बहन इकली और हाँ जोटकर वै बोला हे मां बहुलक्षमी मैं लोब में फसकर पत ब्रस्ट हो गया था मेरा मैं बिना मैनत किये धिर सारी दौलत पा लेना चाहता था मैं समझ गया कि मां आपने मुझे मेरे लालच का ही डंड दिया है हे मां अब मैं अपने परिवार सहीद आपकी शरण में हूँ हमारा उधार करो हे मां मैं आज से ही संकल्ब करता हूँ कि अपनी पतने के साथ आपके वरत को करूँगा फिर दोनों ने मिलकर मां बैवो लक्षमी का वरत किया इस एक साथ आपता में सोहनलाल के घर की इस्थिती तेजी से सुधरने लगी अब सोहनलाल ने लोग लालच त्याकर सब कुछ मां की मरची पर छोड़ दिया इसी परकार एकिसमा शुकर बार आया तो दोनों ने अपने सगे समंदियों को बुलाकर कथा कही साथ करन्याओं का पूजन करू ने भोजन कराया और उन्हें बैवो लक्षमी वरत कथा की एक एक कुस्तक भेट की इसके अत्रिक उन्होंने 101 प्रतिया सभी सरधालों में भी बाटी उसी दिन उन्होंने संकल्क लिया कि हम उमर भर निशकाम भाव से मा बैवो लक्षमी का वरत करते रहेंगे बोलो मा बैवो लक्षमी की जै कथा के बाद मा से इस प्रकार प्रातना करनी चाहिए है मा जिस प्रकार आपने कमला के मन की मुराद पूरी की ऐसे ही मेरे सभी और सभी भक्षमी की मन की मुरादें पूरी करना अपनी शरण में आय की रक्षा करना सबको सुक्समर्धी धन धाने और संतान देना और इस प्रकार बैवो लक्षमी की वरत कथा समाब्थ हुई